आपके बास Redmi 13C है या फिर 13 series का कोई और फोन है तो यहां पे आप Bluetooth से file transfer कैसे कर सकते हैं कैसे connect कर सकते हैं तो यहां पे आप पहले अपना Bluetooth क्लिक करके on कर लेंगे और इसको touch करके रखेंगे तो इसकी setting open हो जाती है और दूसरा कोई phone ले लेंगे उसमें भी आप Bluetooth को open कर लेंगे इसके बाद यहां पर डिवाइस आपका search में आ जाएगा और यहां पर निव डिवाइस कर लेंगे और यहां पर Bluetooth सर्च कर लेंगे जो भी डिवाइस अवैलेबल होगा आपके phone में तो यहां पर आप जिसको connect करना चाहते हैं उससे select कर लेंगे और जिस device को select करेंगे उस पर एक code जाएगा तो code को आप match कर लेंगे तो अगर same है तो आप इस पर match करके pair पर क्लिक कर लेंगे अब यह allow access contact का option इसलिए होता है कि अगर कोई आप Bluetooth डिवाइस कनेक्ट कर रहे हैं जिससे की phone call वगरा भी हो सकता है तो आप यहां पर on कर देंगे तो calling वगरा भी हो जाती है इससे लेकिन मैं इसको अंचेक करके pair कर दूंगे इसको भी pair कर ठीक है यह आपका connect हो चुका है अब यहां पर इस पर क्लिक करेंगे ना arrow पर तो यहां पर internet access देना चाहते है contact sharing तो आप on कर सकते हैं बाकि यहां से इसको रिमूफ कर सकते हैं यहां से इसको रिनेम भी कर सकते हैं तो यह होगी Bluetooth की setting बाकि यहां पर आप फाइल ट्रांसफर करने के लिए जाएंगे अपनी गैलरी में गैलरी में कोई भी फोटो आपको शेर करनी है तो आप उसको select कर लेंगे और शेर पर क्लिक कर लेंगे और यहां पर ऐसे options आपको देखने को मिल जाते हैं स्क्रॉल कर लेंगे तो यहां पर ना इसको एक पर back करके इसको ऐसे select कर लेंगे इस टैप से अब यहां पर send पर click करेंगे तो यहां पर bluetooth का option आपको देखने को नहीं मिल रहा है लेकिन अब भी आपको क्या करना है back कर लेना है अपने file पर जाना है कोई file manager आप open कर लिंक चाए google file या कोई सी भी file यहां पर आप images पर click करेंगे तो यहां पर image को select करेंगे ना यहां पर आप share पर click करेंगे तो यहां पर आपको bluetooth का option देखने को मिल जाएगा आप इस पर click कर लेंगे ठीक है और जो भी device आपने select किया था ना connect किया था उसे select कर लेंगे तो file यहां पर आपके send हो रही है देख सकते हैं आच चुकी है इधर accept कर लेंगे यहां से load हो रही है तो यहां पर file आ चुकी है इसको आप एक बर click करके देख लेंगे देख सकते हैं यह same photo है ना तो ऐसे करके आप data transfer कर सकते हैं अब आपको अपने दूसरे phone से करना है या receive करना है तो same process है आप click करके इसको select कर लेंगे इसको नहीं अब दूसरा photo एक बर select कर लेंगे share पर click करेंगे इस step से भी share का option आता है और आपको यह Bluetooth का option मिलेगा sharing पर click करेंगे अपना phone select कर लेंगे same चीज आपको receive होगा accept पर click कर लेंगे यहां से send हो रहा है यहां पर receive हो रहा है यह हो चुका है receive successfully तो देख सकते हैं ऐसे करके आप share कर सकते हैं फाइल को और Bluetooth remove करना है तो जो कि मैं पहले आपको बता चुकी हूँ आप यहां पर जाएंगे इसको unpair कर लेंगे तो यह remove हो गया device तो इस step से setting कर लेंगे मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमश्कार